जी तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप दोस्तों को ग्रास नेटवर्क का Wallet Connect करने का तरीका बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है क्योंकि इसमें कुछ मुश्किल स्टेप्स हैं, वो मैं आपको इजी वे के अंदर जो है समझा दूंगा। इंशाल्लाह आप जो है अपना वैलेट ग्रास नेटवर्क के अंदर जो है कनेक्ट कर पाएंगे। और जो न्यू यूज़र इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं क्योंकि अब जो है इसके अंदर Wallet Connect होने का जो है ऑप्शन आ गया है। अगर आप जो है न्यू हैं, बिगिनर हैं, तो आप अभी भी कनेक्ट कर इसको जो है ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप चैनल के अंदर जाएं, ऊपर जो है सर्च का ऑप्शन होगा, वहाँ पे आप ग्रास नेटवर्क का लिंक जो है वो सर्च करेंगे, ग्रास का लिंक आएगा, तो वहाँ पे वीडियो भी अवेलेबल होगी आ, कैसे जो है आपने अपना अकाउंट जो है क्रिएट करना है, ये सारा तरीका आपको व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर जो है मिल जाएगा। अभी आपने करना क्या है, एक तो आपने इसी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और ऑल पे क्लिक कर देना है ताकि हर वीडियो आप तक इजीली पहुंचे। और व्हाट्सएप चैनल को भी लाजमी फॉलो कर लें, उसके अंदर भी इस तरह की छोटी बड़ी अपडेट्स वहाँ पे डेली बेसिस की शेयर होती हैं जिनकी वीडियो नहीं बन सकती। अब जो है मेरे सामने इस टाइम ग्रास नेटवर्क मौजूद है और ये कीवी ब्राउज़र के अंदर मौजूद है। ऊपर तीन लाइनों पे क्लिक करके आपने इसको डेस्कटॉप मोड के अंदर जो है कर लेना है। अगर यहाँ पे कोई इशू आता है तो आपने मिसेस ब्राउज़र के अंदर जो है इसको कर लेना है। अगर क्रो, क्रोम के अंदर कर रहे हैं तो वो आपकी मर्ज़ी है जहाँ पे आप करना चाहें। यहाँ पे मुझे रिवार्ड का एक ऑप्शन नज़र आएगा, रिवार्ड के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पे ऊपर जो है आपका ईमेल वेरीफाई होना चाहिए, ये देखें ईमेल वेरीफाई है। अब यहाँ पे मैंने अपना वैलेट जो है वो कनेक्ट करना है, तो यहाँ पे कनेक्ट वैलेट के ऊपर क्लिक करेंगे और फैंटम वैलेट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। मोस्टली लोगों को ये मसला आ रहा है क्योंकि मुझे स्क्रीनशॉट जो व्हाट्सएप के ऊपर लोगों ने दिए हैं कि शायद भी हमारा वैलेट ही कनेक्ट नहीं हो रहा, ये रीज़न है। अब यहाँ पे एक मसला ये आता है, आप आ जाएं मिसेस ब्राउज़र में, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे मैं जो इसको ओपन करता हूँ मिसेस ब्राउज़र को, तो यहाँ पे जो है मैं इसको रीलोड कर लेता हूँ ताकि कोई मसला ना हमें जो है पेश आए। यहाँ पे ऊपर डैशबोर्ड है, तो डैशबोर्ड से आपने इसको जो है ऊपर तीन लाइनों पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइट कर लेना है। ये करने के बाद यहाँ पे आपको रिवार्ड का ऑप्शन वैसा ही नज़र आ रहा है जैसा यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है, ये वाला। आपने रिवार्ड के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है ईमेल आपका वेरीफाई वो नज़र आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका वैलेट आपको शो करवाएगा, इसको आपने कनेक्ट करना है। वैलेट को कनेक्ट करने के लिए एक चीज़ आपको ज़रूरी है कि यहाँ पे मिसेस ब्राउज़र के अंदर आपको एक तो ग्रास की एक्सटेंशन ऐड करनी होगी, दूसरा जो है फैंटम वैलेट की एक्सटेंशन ऐड करनी होगी, जो मोस्टली लोगों को पता ही नहीं है। उन्होंने अपने बड़े बड़े जो ग्रुप के एडमिन हैं उन्होंने भी अभी अपने वैलेट जो कनेक्ट नहीं किए क्योंकि उनको ये चीज़ पता ही नहीं है। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे जहाँ पे हमारी एक्सटेंशन ऐड है, यहाँ पे फैंटम वैलेट की एक्सटेंशन हमने ऐड करनी है। कैसे एक्सटेंशन आप ऐड करेंगे, आप जो है यहाँ पे आपके पास एक बॉक्स शो हो रहा होगा जिसमें आपके पूरे जो है वो डेस्कटॉप जो है वहाँ पे आपने किए हुए जितनी भी एयरड्रॉप्स के वो साइट पड़ी हुई हैं ये है। यहाँ पे आपने क्लिक करना है, यहाँ पे ऊपर प्लस का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। जो ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे फैंटम वैलेट का जो है आपने एक्सटेंशन वो आपने सर्च करना है। उसके बाद यहाँ पे आपके पास एक्सटेंशन जो है वो आ जाएगी। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऊपर जो है आपको ऐड टू क्रोम का ऑप्शन मिलेगा, वो आपने जो है ऐड टू क्रोम कर लेना है। जैसे यहाँ पे मुझे रिमूव का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको जो है ऐड का ऑप्शन आ रहा होगा। मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये देखें, मुझे यहाँ पे रिमूव का ऑप्शन आ रहा है क्योंकि मैंने ऐड की हुई है अपनी एक्सटेंशन। तो आप अपनी जो एक्सटेंशन यहाँ पे आपको ऐड करने का ऑप्शन होगा, ऐड करेंगे तो एक्सटेंशन आपकी ऑटोमेटिक यहाँ पे ऐड हो जाएगी। देखिए मेरी यहाँ पे ऑलरेडी जो है ऐड हो चुकी है। Grass Wallet की भी एक्सटेंशन आपको यहाँ पे जो है सर्च करने से मिल जाएगी। अगर ना मिली तो मेरे पास अगर पड़ी हुई तो वो मैं आपको जो है दे दूँगा। अच्छा, इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो ग्रास नेटवर्क जो है आपने इसको ओपन कर लेना है। जो ही ओपन करेंगे यहाँ पे दो एक्सटेंशन मोस्टली आपने ऐड करनी है। ऐड करने के बाद यहाँ पे आपने अपना वैलेट भी जो है कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे फैंटम वैलेट है, यहाँ पे आपने क्लिक करके अपना जो है यहाँ पे देखें मुझसे पासवर्ड पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड नहीं लगाऊंगा क्योंकि अभी कनेक्ट करूँगा वहाँ पे मांगा तो वहाँ पे लगा दूंगा। तो पासवर्ड भी आपने अपना जो है रीसेट कर लेना है। इसके अंदर आप अपना कोई भी वैलेट जो है फैंटम वैलेट अगर आपका बना हुआ है वो ऐड करना चाहें वो कर लें, अगर मेटामास्क यहाँ पे इंपोर्ट करना चाहें वो कर दें, जो आपका दिल करे। मैं ये बोलूँगा कि न्यू बना लें, जो गैस फीस होगी वो वक्त पे आपको बता दूंगा, वो भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा, वो आपने यहाँ पे डाल के अपना जो अकाउंट क्रिएट कर लेना। याद रखिएगा जितने भी बिगनर लोग हैं, बिगनर का मतलब ये है कि जो स्टार्टअप ले रहे हैं, न्यू लोग हैं, उनका साथ मैं अभी जो है दे रहा हूँ ताकि आप लोग ट्रैक पे चलें, हर चीज़ आपको जो है बता दूँ। तो लाजमी आप लोग जो है मेरा व्हाट्सएप ग्रुप फॉलो करें, उसके अंदर हर चीज़ आपको ए टू ज़ी आपको बताऊंगा। न्यू यूज़र को भी हर चीज़ जो है बताई जाती है वहाँ पे कि आपने कैसे जो है ट्रैक पे चलना है, क्या वर्किंग आपने करनी है। अब जो है मैं कनेक्ट वैलेट के ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ पे जो है फैंटम वैलेट के ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। जो ही मैं फैंटम वैलेट के ऊपर क्लिक करूँगा तो इस तरह मेरे पास जो है शो करेगा। यहाँ पे जो है मैं अपना जो है पासवर्ड यहाँ पे लगा देता हूँ। पासवर्ड लगाने के बाद इसको मैं अनलॉक कर लूँगा। अनलॉक करने के बाद इसको कनेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे भी जो है मैं वेरीफाई कर लूँगा। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे जो है कंफर्म का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे हमारा वैलेट जो है वो वेरीफाई हो रहा है। देखते हैं यहाँ पे हमें क्या शो करता है। ये सिंपल सा तरीका है। यहाँ पे आपने अपना वैलेट, अपनी टीम का वैलेट, सबका जो है आपने अपना वैलेट जो है कनेक्ट करवा लेना है। वैलेट हो गया यहाँ पे कनेक्ट। अब जो है स्टार्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है, सेंड वेरिफिकेशन के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब मुझे जो है ईमेल आएगा इस इनकी तरफ से। अब जो है मैं यहाँ पे जो है क्लिक करके आ, अपना ईमेल जो है यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि मुझे आया कि ये देखें ईमेल आ चुका है। वेरीफाई ईमेल एड्रेस यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे मिसेस ब्राउज़र में इसको ले जाते हैं। तो आप अगर क्रोम भी करते हैं तो इसमें कोई इशू नहीं है, जो आप वैलेट जो ब्राउज़र आप करना चाहते हैं वो कर लें। तो wallet successfully verified, return to dashboard. मैं डैशबोर्ड पे आ जाता हूँ, मेरा वैलेट जो है सक्सेसफुल ऐड हो गया। मोस्टली लोगों को यहाँ पे जो है मेरा वैलेट ऐड हो गया। तो मोस्टली लोगों को यही मसला आ रहा था, ये कोई मसले वाली बात नहीं है। तो थोड़ी देर लग जाती है, लेकिन आप वेट किया करें, आपका भाई आपको हर अपडेट टाइम पे नहीं तो थोड़ा देर से जो है प्रोवाइड लाजमी कर देगा। तो उम्मीद करता हूँ ये देखिए हमारा वैलेट वेरीफाई भी हो गया और कंफर्म भी हमारा ईमेल के साथ जो है हो गया। ये सारे स्टेप आपने अपने वेरीफाई करके रख लेने हैं ताकि जब भी ये Airdrop स्टार्ट करें तो हमारे जो क्राइटेरिया हैं एलिजिबल एलिजिबल वाले वो पूरे होने चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको तरीका समझ आ गया होगा। So thanks for watching.